नमस्कार दोस्ता आप सब कैसे हैं मैं नागमनी भूंगी आप सब का स्वागत करती हूं आपके अपनी डिप चैनल पर तो प्रेंट्स जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पिलाल हमारे चैनल पर आपी 45 देस तिल्कु स्पोकन एक क्लासेश चल रहे हैं जिसका आज का यह 11 वा द अब टाइप करके हमें वाटसप मेशिद सेंट करें जिसके बाद आप को पीदिश की प्रकार मिलेगी उसकी जयनकारी मिलेगी और इन 45 डेस क्लासेश के लिए आपको 45 रुपेत करना पड़ेगा तो प्रें चैनल पर चैनल पर नहीं है सब्सक्राइब करें वीडियो कर सकती हूं? या मैं नहीं कर सकती हूं? आपने लिए बता रहे हूं। जैसे मैं कुछ भी मैं कर सकती तो मैं गल्लू कहूंगी, सकना को कहेंगे गल्नू, कांट, नहीं सकना, नहीं सकना को कहेंगे लेनू, नहीं सकना को लेनू, यह है अपने लिया, मैं फस्ट परसन के बारे में बता रहीं, जब हम अपने बारे में बात करते हैं, तो उसके लिए गलनू और लेनू कहेंगे, सकना या नहीं सकना, तो चलिए अब इन से कैसे sentences बनेंगे, सीखते हैं, The first sentence is, मैं खा सकता हूँ, मैं खा सकता हूँ, को तेल को मैं किस प्रकार कहेंगे, नेनू तिन गलनू, मैं नेनू खा, खाना को क्या कहते हैं, तिन डम कहते हैं, तो उस वहां से तिन लेंगे, तिन गलनू, सकता हूँ, तिन गलनू, नेनू तिन गलनू, मैं खा सकता हूँ, ने और इसी का opposite किस प्रकार कहेंगे, मैं नहीं खा सकता हूँ, या मैं नहीं खा सकती हूँ, को तिलगों में कहेंगे, नेनू तिल लेनू, मैं नेनू नहीं खा सकता हूँ, तिल लेनू, खाना या नहीं सकता हूँ या नहीं सकती हूँ, लेनू, नेनू तिल लेनू, मैं नहीं ख सकता हूं या नहीं खा सकती हूं नेनु तिन लेनु जैसे कि मैंने आपको बहुत सारे classes में बताया है कि जो भी हम प्रणाउन लेंगे उसके हिसाब से ही हम लोग क्रिया के तो जैसे तुम खा सकते हो, तो कहेंगे नुवू, तिन गलबू, नुवू में लास्ट में बू आएगा, तो तिन गलबू, सेम एक प्रकार रहेगा, पर जो प्रणाउन के लास्ट का वर्ड रहेगा, वही बद के लास्ट में आ जाएगा, तो उसी प्रकार मैं तुम नहीं नुवु तिल लेवू तुम तिल्गु बोल सकते हो, नुब्वु तिल्गु माठ लाडगल हूँ, आप तिल्गु बोल सकते हैं, मीरु तिल्गु माठ लाडगलरू, मैं तिल्गु बोल सकता हूँ, नेनु तिल्गु माठ लाडगलरू, तीक इसका अपोजिट मैं तिल्गु नहीं बोल सकता नहीं सकता हूँ या सकती हूँ कि लेनू आएगा बस इसका ध्यान रखे प्रैक्टिस कीजिए उतना हाड नहीं बस प्रैक्टिस करते रहें अपने अप्तिर्पों आएगा तो चलिए the third one is मैं खाना बना सकता हूँ मैं खाना बना सकता हूँ या मैं खाना बना सकती हूँ नेनू वंट चैगल्लो यह सब क्रिया है तो क्रिया वाली अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो प्लीज उसे भी देखे क्योंकि बहुत सारी क्रिया जब तक आप क्रिया पर आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो तिल्गो बात करने में थोड़ी मुश्किल होगी क्रिया पर प्रैक्टिस करते रहेंगे तो बात करने में आसानी होगी मैं खाना बना सकता हूँ या बना सकती हूँ नेनू वंट चैगल्लो वंट यानी खाना न वंट चैई डम खाना बनाना को कहते हैं तो नेनु वंट चैई गल्लो वंट चैई डम तो बस चैई लेंगे वंट चैई लेंगे और गल्लो वंट चैई गल्लो नेनु वंट चैई गल्लो बना सकता हूँ या बना सकती हूँ 186 गल्लू, मैं खाना नहीं बना सकता हूँ, 216 लेनू, सेम वही हैना देखिये, 246 गल्लू, 247 के बाद में लेनू लगा दिये हैं, यहाँ पर गल्नू लगाए हैं सकना के लिए नहीं सकना के लिए लिए हैं, नेनु वंट चेही लेनु, मैं खाना नहीं बना सकता हूँ ये नहीं बना सकती हूँ, चेही लेनु, नेनु वंट चेही लेनु, सेम उसी प्रकार तुम खाना नहीं बना सकते हो, नुग्वु वंट चेही लेनु, तुम खाना बना सकते हो, नुग्वु वंट चेही लेनु, आप खाना नहीं बना सकते हैं, मीरू वंट चैई लेरू, आप खाना बना सकते हैं, मीरू वंट चैई गलरू, ठीक है friends, सिर्फ जो आप है, आपको मीरू कहते हैं, तुमको नुगु कहते हैं, तो seven pronouns मैंने आपको बताया है, उसे थोड़ा याद करेजे, words को create करना उतना मैं नेनु वह आ, वह को आ कहते हैं, और यहा को E कहते हैं, या बड़ी वदी E, E कहते हैं, याद रखेगा, वह आ, काम पनी, काम को कहेंगे पनी, कर सकता हूँ, चैई गलरू, कर सकता हूँ, चैई गलरू, नेनु आपनी चैई गलरू, मैं वहा काम नहीं कर सकता हूँ, ने नेनु आपनी चेही लेनु, मैं नेनु वह आप काम पनी नहीं कर सकता हूँ, चेही लेनु, मैं वह काम नहीं कर सकता हूँ, नेनु आपनी चेही लेनु, आप वह काम कर सकते हैं, मीरो आपनी चेही लेनु, आप वह काम नहीं कर सकते हैं, मीरो आपनी चेही लेनु, राम वह क कर सकता है। क्योंकि राम छोटा है तो वह आपन चेई गल्डु। मैं कुछ भी हासिल कर सकता ह। में नेनू एदैना 17 गलन्व हासिल करना को 17 गलनु तो नेनू एदैना 17 गलनू मैं नेनु कुछ भी, एदैना, कुछ भी को 18 गलनू हासिल कर सकता हूं 17 गलनू नेनु एदैना साधिंच गलनों, हासिल कर सकना को कहेंगे साधिंच गलनों, मैं कुछ भी हासिल नहीं कर सकता हूँ, नेनु एदैना साधिंच लेनों, मैं कुछ भी एदैना हासिल नहीं कर सकता हूँ, साधिंच लेनों, वहां कुछ भी हासिल कर सकता है, आतडु एदैना निन चाहिए आप इसके त्यान रखेगा तो फ्रेंट्स सेम इसी प्रकार आप अलग अलग जैसे आप हम वहा वे जैसे मैंने चाहर बताया हैं आपको उसको ध्यान में रखते हुए खुद अपने अब जिसे कुए आर पसे मैंने आपको मैं से बताये तो आप तुम से आपको आपको मैं तुम तुम को लेकर तुम तिलगु बोल सकते हो या तुम तिलगु नहीं बोल सकते हो दोनों को तिलगु में किस प्रकार कहेंगे अब आपकी चांस है कि आप इसका जवाब दें कितने लोग सही जवाब देते हैं चले देखते हैं अपकी बड़ तो फ्रेंट्स आज क्लास आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताए और अगर आपको इन 45 डेसे जो अभी स्पोकन क्लासे चल रहे हैं उनके पीडियस चाह जовалे मिल त है ने नेक्स वीट के साथ में अपके गाम झाया गहरी ऑगागा है